जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel army GK in Hindi and army running पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ केमिस्ट्री स्पेशल टेस्ट। ये आपका दोस्तों अगर आप टेक्निकल एग्जाम की तैयारी करते हैं, इसके अलावा अगर आप सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की तैयारी करते हैं तो उस एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो आपका रहने वाला है। अगर दोस्तों चैनल पर आप नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसके साथ ही आप लाइक कीजिए और इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप अगर नए आए हैं, अभी अभी चैनल से नए जुड़े हैं, तो कई बहुत सारी वीडियो हैं दोस्तों जो आपके नर्सिंग असिस्टेंट से संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो प्लेलिस्ट में है, आप प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप जीडी एग्जाम की तैयारी करते हैं, आर्मी जीडी स्पेशली, तो वहां आपको जीडी के लिए भी बहुत सारी वीडियो बनी हुई है, आप प्लेलिस्ट में आके देख सकते हैं। टेक्निकल की भी बहुत वीडियो बनी हुई है और इसके अलावा ट्रेडमैन की भी वीडियो बनी हुई है, आप देख सकते हैं। और स्पेशली अगर आप एसएससी जीडी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जो कि अब आपका होगा 2021 में, तो उसके लिए भी रोज़ रोज़ या हर तीसरे दिन वीडियो दी जा रही है, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो आज के इस टेस्ट में पंद्रह क्वेश्चन है, तो अगर आपका स्कोर बारह से प्लस रहता है तो आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी है। बाकी दोस्तों अगर आपका एग्ज़ाम बहुत जल्दी है तो आप अभी से ज़्यादा तैयारी कर सकते हैं। बाकी अगर आपकी अभी भर्ती आने वाली है तो आप दौड़ के साथ साथ अपनी जो रिटन एग्ज़ाम की तैयारी है वो भी आप करते रहिए। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि इसमें सिर्फ केमिस्ट्री मैंने लिया है, तो आपको पहला क्वेश्चन आपके लिए, एक अवोगाद्रो संख्या का मान होगा। तो एक अवोगाद्रो संख्या का मान होगा छः दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की घात माइनस तेईस, छः दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस, छः दो दो छः जीरो दशमलव दो दो गुणा दस की घात उन्नीस और छः दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की घात माइनस उन्नीस। तो दो प्लस में है, दो माइनस में है। तो अगर आप दस की घात माइनस प्लस उन्नीस याद है और माइनस उन्नीस याद है तो आपके लिए दो ऑप्शन है। अगर आपको दस की घात माइनस तेईस याद आ रहा है कुछ हल्का फुल्का, तो आपके पास भी दो ऑप्शन है। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी नहीं होगा, ए भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर होगा हमारा बी। तो आप ये याद रखिए, बाकी सब सेम ही है। छः दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की घात माइनस तेईस, तो ये आपने छोटी कक्षाओं से ही पढ़ा होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बॉक्साइट किसका महत्वपूर्ण अयस्क है? तो ये आपको बताना है और एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एसएससी जीडी एग्जाम में भी पूछा गया था पिछली बार। तो बॉक्साइट किसका महत्वपूर्ण अयस्क है? जिंक, अभ्रक, तांबा या फिर एल्यूमिनियम। तो बॉक्साइट हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। तो बॉक्साइट जो है महत्वपूर्ण अयस्क ये है एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगर आप चैनल अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर सकते हैं, शेयर नहीं किया तो शेयर कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन है आपका, किस रंग का तरंग दैर्ध्य, किस रंग का तरंग दैर्ध्य कम होता है? तो ये आपको बताना है किस रंग का तरंग दैर्ध्य कम होता है, बैगनी, लाल, नीला या फिर हरा। तो किस रंग का तरंग तरंग दैर्ध्य कम होता है? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही होगा। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, बैगनी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पायरक्स कांच मुख्यतः है, तो ये आपको बताना है कि पायरक्स जो कांच है वो क्या है। साधारण कांच है और इसके अलावा ऊष्मा प्रतिरोधी कांच है, ऊष्मा अवशोषक कांच है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पायरक्स कांच जो होता है हमारा ये होता है दोस्तों ऊष्मा प्रतिरोधी कांच, ऊष्मा प्रतिरोधी कांच ये पायरक्स कांच होता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, सबसे शुद्ध कोयले का प्रकार कौन सा है? सबसे शुद्ध कोयले के प्रकार कौन सा है? पीट कोयला, बिटुमिनस कोयला, एंथ्रासाइट कोयला या फिर लिंग लिग्नाइट कोयला। तो सबसे शुद्ध कोयले का जो प्रकार हो जाएगा इनमें से पीट, बिटुमिनस, लिग्नाइट, तो ये हो जाएगा दोस्तों एंथ्रासाइट। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। तो आपने भी यही सोचा होगा, पाँच सेकंड के अंदर आपके मन में जो है उत्तर आ जाना चाहिए। वहाँ भी आपको एक घंटे का टाइम मिलता है दोस्तों, उसी में आपको जो है क्वेश्चनों को सॉल्व करने रहते हैं। तो पचास क्वेश्चन आपसे आपको सॉल्व करने होते हैं। बाकी दोस्तों आप नर्सिंग आपके लिए क्यों बेहतर है, इसमें कैसे होता है, वो आप अगली वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। अगला क्वेश्चन है, पेट्रोलियम में डैश का जटिल मिश्रण है। पेट्रोलियम में आपको बताना है कि किन चीज़ों का जो है वो मिश्रण होता है। प्रोपेन और ब्यूटेन का, एथिलीन और एथेन का, रिंगोलिनियम हेक्सेन का या फिर साइमेजिनियम एथिलीन का। तो ये आपको आ गया होगा आपके मन में उत्तर। तो ऑप्शन नंबर बी नहीं, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही है, प्रोपेन एवं ब्यूटेन। तो प्रोटेलियम में जो है वो प्रोपेन और प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, मानव द्वारा निर्मित प्रथम संश्लिष्ट रेशा था। तो ये आपको इस प्रश्न में बताना है। तो नाइलॉन, रेयॉन, पॉलिस्टर या फिर टेरिकॉट।
तो मानव द्वारा निर्मित प्रथम संश्लिष्ट रेशा था, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, तो ये हो जाएगा नाइलॉन। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है और परीक्षाओं के लिए भी ये आपका इम्पोर्टेंट है। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है नींबू में आपको बताना है कि नींबू में कौन सा अम्ल होता है, टार्टेरिक अम्ल, साइट्रेरिक अम्ल या फिर साइट्रिक अम्ल या फिर फार्मिक अम्ल या फिर ब्यूटेरिक अम्ल। तो नींबू में दोस्तों आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तो नींबू में हो जाएगा साइट्रिक अम्ल, ऑप्शन नंबर सी। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु है, तो ये आपको बताना है दोस्तों। एक एक घंटे लगभग तीस मिनट की वीडियो है, वो आपके इस एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर सक करते हैं तो आर्मी से संबंधित। तो उसमें दोस्तों 500 से ज़्यादा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक घंटे तीस मिनट की वीडियो है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख सकते हैं, वो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगी। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है दोस्तों उसमें, अगर आप वो देखते हैं तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी एग्जाम में, बाकी आपका आत्मविश्वास भी बढ़ जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु है, एल्युमिनियम है, तांबा है, चांदी है। तो सबसे भारी धातु हो जाएगी दोस्तों आपकी यूरेनियम, तो यूरेनियम जो है सबसे भारी धातु है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। टाका सोल्डर से बनी मिश्र धातु है, तो अब आपको बताना है कि इसमें आपसे पूछा है मिश्र धातु, आपको इस प्रश्न में बतानी है। रागा और तांबा, सीसा और तांबा, और रागा और सीसा या फिर सीसा और टिन, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो डी है वो बिल्कुल सही है। जो टाका सोल्डर मिश्र धातु बनी है यह है दोस्तों सीसा और टिन से मिलकर बनी है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगर आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन का उत्तर गलत है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, वायु में ध्वनि का वेग स्वतंत्र होता है। तो वायु में ध्वनि का वेग स्वतंत्र होता है दाब से, आर्द्रता से, घनत्व से या फिर तापमान से। तो वायु में ध्वनि का योग वेग सॉरी स्वतंत्र होता है, तो ये होता है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए दाब से। तो दाब हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो प्राथमिक रंग कहा जाता है, तो ये ये भी आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो प्राथमिक रंग कहा जाता है, तो ये आपको इसमें बताना है। पीला, हरा, नीला, नीला, लाल, बैगनी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्राथमिक रंग में होते हैं दोस्तों लाल, तो लाल हमारे ऑप्शन में नहीं है, तो सी में है और बी में है, तो लाल के बाद हरा, तो लाल के बाद हरा ऑप्शन हमारे बी में है, तो बाकी इसमें बैगनी, तो लाल, हरा और नीला, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है। तो नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है, नौ दशमलव ज़ीरो ज़ीरो या फिर सात दशमलव ज़ीरो या फिर दो दशमलव चार। तो सात पर होता है दोस्तों उदासीन, उदासीन तो उदासीन होता है हमारा जल, तो नींबू होता है दोस्तों हमारा अम्ल, तो इसका हो जाएगा दो दशमलव चार, तो जीरो भी नहीं और तो सात से ज़्यादा होते होते चार। अगला क्वेश्चन है, तम्बाकू में विषैला पदार्थ होता है, निकोटीन, फिनॉल, एस्पिरिन या फिर ग्रेफाइट। तो आपने इसका उत्तर देखते ही कर दिया होगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही है। तम्बाकू में जो विषैला पदार्थ होता है वो होता है निकोटीन, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही होगा। बढ़ते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ। तो पाइरेक्स कांच मुख्यतः है, तो साधारण कांच, ऊष्मा प्रतिरोधी कांच, ऊष्मा अवशोषक कांच या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पाइरेक्स कांच मुख्यतः है, तो ये हो जाएगा ऊष्मा प्रतिरोधी कांच, तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही है। तो ये थे दोस्तों आज के आपके क्वेश्चन, और कितने सही हुए आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, और भी बहुत सारी वीडियो चैनल पर हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। बाकी आप अपनी तैयारी करते रहिए, सब कुछ की तैयारी करते रहिए। तो thank you friend, thank you so much. अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।